अगर english में आप अंगूठे को थंब, बुधवार को वेडनेसडे और लोहे को आयरन बोलते हो तो रुको, आप गलत बोल रहे हो, ऐसी गलती नहीं करनी। तो ठीक कैसे बोलें? इस समस्या के समाधान के लिए मैं हूँ Suman Bali, former principal and English lecturer. स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल Suman Speaks में। आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ उन वर्ड्स की लिस्ट जिसमें कोई ना कोई लेटर साइलेंट है, यानी बोलता नहीं। अल्फ़ाबेटिकली करते हैं, पहले देखते हैं एक इन वर्ड्स में नहीं बोलता। हीमोग्लोबिन, लाल रक्त कण के स्पेलिंग देखिए ज़रा। एच के बाद आने वाले ए से कंफ्यूज नहीं होना, इसे हाइमोग्लोबिन वगैरह बोलने की कोशिश नहीं करनी, ए साइलेंट है, हीमोग्लोबिन। सीजर में सी के बाद आने वाले ए को देखकर इसे साइजर नहीं बोलना, A silent, scissor. Bread, dead, dread और हेड में भी ए साइलेंट है। ब्रियार्ड, डियार्ड, ड्रियार्ड या हियार्ड तो नहीं बोलेंगे ना आप। correctpronunciation है ब्रेड, डेड, ड्रेड और हेड, ए खामोश। अब बात करेंगे उन वर्ड्स की जिनमें बी साइलेंट है। रोटी के छोटे छोटे टुकड़ों को क्रम्स नहीं बोलना, क्या बोलेंगे? क्रम्स। बी चुप। नल आदि को ठीक करने वाले को I am sure आप प्लम्बर ही कहते होगे। No, it is plumber. B silent. आपने कभी ना कभी न्यूज़पेपर में अवश्य पढ़ा होगा, she succumbed to her injuries. Succumb नहीं है, यहाँ बी साइलेंट है, स्कम। ऋणी को आपने इन डेबिटेड नहीं बोलना, बी चुप है, इंडेटेड। अंगूठे को english में थंब बोलना है, थंब नहीं, बी साइलेंट है, थंब। मकबरे को english में टूम बोलते हैं, एंड में बी देखकर टूम्ब या टोम्ब नहीं बोलना, टूम। सुन हो जाने को english में नम बोलते हैं, एंड में बी देखकर नम्ब नहीं बोलेंगे। कंगा या कंघी को कोम बोलना है, कोम्ब नहीं, बी साइलेंट है, कोम। मेमने यानी भेड़ के बच्चे को लैम्ब प्रोनाउंस करना है, लैम्ब नहीं, बी चुप। कोक को वूम बोलते हैं, ना कि womb, B is silent here too. Bum को स्पेलिंग देखकर इसे बॉम्ब नहीं बोलना, बी इसमें नहीं बोलता, correctpronunciation बॉम्ब। अब देखते हैं सी किन वर्ड्स में साइलेंट रहता है। राजदंड, जिसको english में सेप्टर बोलते हैं, में एस के बाद आने वाला सी साइलेंट रहता है, स्केप्टर नहीं, सेप्टर। कैंची को english में सिजर्स प्रोनाउंस करते हैं, एस के बाद सी देखकर स्कीजर्स नहीं बोलना, C again silent, correctpronunciation scissors. अभियोग लगाने को english में इंडाइट बोलते हैं, इंडिक्ट नहीं, सी यहाँ भी चुप है।
मांसपेशी को मसल, महक को सेंट, चढ़ाई को असेंट, उतराई को डिसेंट और शिष्य को english में डिसाइपल बोलते हैं। सी इन सब वर्ड्स में है पर साइलेंट है। फोड़ा एब्सेस, रिझाना फैसिनेट और नौका याट, इनमें भी सी चुप रहना ही पसंद करता है और आपने इसे बुलाने की कोशिश भी नहीं करनी। डी भी बाकियों से कम थोड़े ना है, कहीं कहीं यह भी नहीं बोलता। बजट, ब्रिज, पुल, मिजट, बौना, इन वर्ड्स में डी आता तो है पर बोलता नहीं, याद रखना। एज, किनारा में डी देखकर एड्ज नहीं बोलना और हेज, बाड़ में डी देखकर हेड्ज नहीं बोलना। Correct pronunciation edge and hedge. Handkerchief में डी देखकर हैंडकरचीफ नहीं बोलेंगे, इट इज़ हैंकरचीफ। बताओ आप में से कितने लोग बुधवार को वेडनेसडे बोलते हो? अगर आप भी यह गलती करने वालों में से हो तो याद रखना है इट इज़ वेंसडे, वेंसडे। चलो देखें जी किन वर्ड्स में नहीं बोलता। बिनाइन, डिज़ाइन, मलाइन में बस जी दिखता ही है, बोलता नहीं। काटने वाली मक्खी को english में आप नेट और दांत पीसने को नैश बोलेंगे। जी चुप। शैम्पेन और कलोन में भी जी साइलेंट है। अलाइन, असाइन और साइन में भी जी चुप रहना ही पसंद करता है। रेन, फेन और फॉरेन में भी जी साइलेंट। अब देखते हैं कि एच किन वर्ड्स में साइलेंट रहता है। ऑनर में एच नहीं बोलता, सो हॉनर बोलने की गलती कभी नहीं करनी। correctpronunciation ऑनर। इसी तरह से ऑनरेरी और ऑनरेरियम में भी एच खामोश है। गोस्ट कॉमनली मिसप्रोनाउंस्ड वर्ड है, बहुत पढ़े लिखे लोग भी इसे घोस्ट बोल देते हैं। सही उच्चारण है गोस्ट, एच नहीं बोलेगा। कविता की तुकबंदी को राइम बोलेंगे, रहाइम नहीं। अब देखें के कहाँ कहाँ चुप रहता है। नाइफ, नाइट और नकल में के साइलेंट है। नॉब, नॉट, नॉक और निट में भी के नहीं बोलता। नी को कनी नहीं बोलेंगे और नील को कनील नहीं। नो और नॉलेज में भी के नहीं बोलता। निक नैक का भी कनिक कनैक नहीं बनाना, के को शांत रहने दो। अब देखते हैं एल कहाँ साइलेंट रहता है। आर्म्स, हाफ और काफ में एल है पर बोलता नहीं। आमंड, बादाम को बहुत से लोग आलमंड प्रोनाउंस करते हैं जो कि गलत है। एल साइलेंट है, आमंड, आमंड। चौक, वॉक और टॉक में भी एल चुप ही है। फोक और यॉक में भी एल खामोश है।
बाम में भी एल का बोलने का कोई काम नहीं, बाम। एल को देखकर आपने शुड को शुल्ड, वुड को वुल्ड और कुड को कुल्ड नहीं बोलना। L silent, should, would, could. चलो बात करते हैं एन की। देखें वो शब्द जिनमें एन बोलने को नो कहता है। पतझड़ को आटम प्रोनाउंस करना है, आटमनन नहीं। एन साइलेंट है। इसी तरह से कॉलम एन इसमें भी नहीं बोलता। इसी तरह से सोलम को भी सॉलमन बोलने की गलती नहीं करनी, इट इज़ सोलम। भजन हिम में भी एन कोई भजन नहीं करता, खामोश रहता है। याद रखें इसे हिम बोलना है। हाँ तो स्टूडेंट्स, मेरा चैनल Suman Speaks सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें और अपने सर्कल में शेयर करें। चलो आगे बढ़ें, देखें पी कौन कौन से वर्ड्स में चुप रहना पसंद करता है। मनोविज्ञान साइकोलॉजी को पी शुरू तो करता है पर साइलेंट रहता है, साइकोलॉजी। इसी तरह से सूडो, साइकी, साइकिक और साइकियाट्रिस्ट में भी पी नहीं बोलता। तख्ता पलट को english में कू बोलते हैं, कूप बोलने की गलती नहीं करनी, पी साइलेंट, कू। कबर्ड को ज़रूर आपने बहुत से लोगों को कपबोर्ड कहते हुए सुना होगा, गलत है ये, ठीक उच्चारण है cupboard. Let us now see where S is silent. Island, द्वीप को बहुत से लोग आइसलैंड समझते हैं और बोलते भी हैं, नहीं, एस नहीं बोलता, आइलैंड। गलियारे को आइसल नहीं बोलेंगे, एस इज साइलेंट, आयल। चलो टी की चुप्पी भी देख ली जाए। जार, रूसी शासक को टी शुरू तो करता है पर बोलता नहीं, जार। हसल, बसल और रसल में भी टी चुप। कैसल, रेसल, नेसल और अपोसल में टी आता तो है पर बोलता नहीं। बुच्चर, मैच और स्क्रैच में भी टी खामोश। ऑफन, सॉफन और फासन में भी टी बोलने की गलती नहीं करनी आपने। विच, जादूगरनी में भी टी का जादू नहीं चलता, टी चुप। Which, correctpronunciation which. Mortgage, गिरवी रखना, इसे बहुत सारे लोग मॉल्ट गेज बोलते हैं, गलत, इट इज मॉर्गेज। क्रिसमस का तो आपको पता ही होगा कि टी साइलेंट है, क्रिसमस। विसल, ब्रिसल और ग्लिसन में भी टी साइलेंट है। आओ अब देखें आर किन वर्ड्स में बोलना पसंद नहीं करता। आयरन, लोहा, कॉमनली आयरन ही प्रोनाउंस किया जाता है पर आर तो इसमें साइलेंट है, correctpronunciation आयरन। वर्ल्ड, दुनिया, इसमें भी आर नहीं बोलता, वर्ल्ड। चलो अब देखें यू किन वर्ड्स में साइलेंट है। बिस्किट और बिल्डिंग में यू दिखता है पर बोलता नहीं। जीभ टोंग्यू नहीं, टंग है। रोग रोग्यू नहीं रोग और वोग वोग्यू नहीं वोग है। गिल्ट, गिल्ड, गाल्ट और गिटार में भी यू खामोश।
गाइल और डिसगाइज में भी यू मौन ही रहेगा। गेस्ट, गेस और सर्किट में भी यू चुप रहना ही पसंद करता है। सिलुएट, छायाचित्र में भी यू है पर बोलता नहीं, सिलुएट। एंड में बारी आती है डब्ल्यू की। देखें यह किन वर्ड्स में साइलेंट है। रात और रैप को डब्ल्यू शुरू तो करता है पर बोलता नहीं। रिगल और रिंग को शुरू में डब्ल्यू देखकर व्रिगल या व्रिंग नहीं बोलना, W silent, wriggle, ring. Wreck, wreath, wrestle और रिंकल में भी डब्ल्यू नहीं बोलता। अत्यंत दुखी व्यक्ति को आप रेचड बोलेंगे, व्रेचड नहीं। पूरा जिसे english में होल कहते हैं, इसमें भी पूरे लेटर्स नहीं बोलते, डब्ल्यू खामोश है, होल। इसी तरह से रिस्ट, रॉन्ग और राइट में भी डब्ल्यू नहीं बोलता। तलवार को बहुत सारे लोग स्वोर्ड कहने की गलती करते हैं, आपने नहीं करनी। इसमें डब्ल्यू साइलेंट है, correctpronunciation इज सोल्ड। नाटककार को डब्ल्यू देखकर प्ले वराइट नहीं कहना, डब्ल्यू साइलेंट, प्ले राइट। टेढ़े मेढ़े को english में अराई बोलते हैं, इसे आरी, आवरी या अवराई कहने की गलती मत करो, correctpronunciation इज अराई। अंत में स्टूडेंट्स, मेरी आपको सिंसियर एडवाइस है कि प्रोनाउंसिएशन में रिमार्केबल इंप्रूवमेंट के लिए यह वीडियो बार-बार देखें और अपने नोन पर english के सही ज्ञान की धाक जमाएं। Thank you.